ठीक है, इस welcome to wealth Dekho dot com. मेरा नाम है देव। सो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कि ITR आखिर होता क्या है और ITR Kaise Banta है या फिर कैसे भरा जाता है। सो देखिए, पहले बात करते हैं कि ITR के बारे में। तो देखिए, ITR सिंपली एक टैक्स का कंप्यूटेशन स्टेटमेंट होता है, जहाँ पे सिंपली आपको अपनी अर्निंग जो है शो करनी पड़ती है कि एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर आप कितना कमाते हैं, प्लस उसके ऊपर आपने जो भी यहाँ पे गवर्नमेंट को टैक्स पे किया है वो आपको एक सेल्फ असेसमेंट बेसिस पे दिखाना पड़ता है। तो गाइस, ITR को समझने से पहले हम लोग जानते हैं कि एक फाइनेंशियल ईयर और असेसमेंट ईयर के अंदर डिफरेंस क्या होता है, क्योंकि आप जब ITR को यहाँ पे जो है फाइल करते हैं उसके पहले ये जानना ज़रूरी है। तो देखिए, अगर मैं फाइनेंशियल ईयर की बात करूँ तो फाइनेंशियल ईयर जो है अप्रैल से लेकर मार्च के बीच में चलता है। इसका मतलब क्या हो गया, अगर मैं करंट फाइनेंशियल ईयर की बात करूँ तो अभी फाइनेंशियल ईयर जो है बाईस तेईस चालू हो चुका है। अभी मैं पिछले फाइनेंशियल ईयर की बात करूँ तो वो इक्कीस और बाईस था, यानी कि अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से लेकर मार्च दो हज़ार बाईस। तो अभी राइट now जो आपको इनकम टैक्स रिटर्न यहाँ पे फाइल करनी है वो अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से मार्च दो हज़ार बीस बाईस के बीच में आपने जो भी इनकम कमाई है उसके ऊपर यहाँ पे आपको फाइल करनी है। अब गाइस, असेसमेंट ईयर क्या होता है? असेसमेंट ईयर बेसिकली आपका जो फाइनेंशियल ईयर होता है उसके जस्ट आगे एक चलता है। मतलब जैसे मान लीजिए अगर फाइनेंशियल ईयर इक्कीस और बाईस है, इसका मतलब क्या हो गया, उसके लिए यहाँ पे असेसमेंट ईयर बाईस और तेईस यहाँ पे एप्लीकेबल होने वाला है। अब गाइस बात करते हैं कि ITR किसके लिए यहाँ पे मैंडेटरी होती है, यानी किसके लिए यहाँ पे कंपलसरी होती है। तो देखिए, पहली चीज़, जिनकी भी income more than two point five lakh rupees है उनको यहाँ पे कंपलसरी होता है फाइल करना। इसके अलावा अगर कोई भी अपना टीडीएस का रिफंड क्लेम करना चाहता है या अपने लॉसेस वगैरह को कैरी फॉरवर्ड करना चाहता है तो इन तीनों केसेस के अंदर आपकी ITR मैंडेटरी होती है। लेकिन देखिए गाइस, होता क्या है ना कि कई लोगों की ढाई लाख से नीचे भी इनकम होती है और ITR के काफ़ी सारे यहाँ पे बेनिफिट्स हैं। तो क्या वो एक नील की ITR यहाँ पे शो कर सकते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल यहाँ पे नील की ITR शो कर सकते हैं। ITR को फाइल करने के लिए कभी भी आपको डॉक्यूमेंट्स कहीं पे अपलोड नहीं करने पड़ते हैं। तो जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, ITR जो है वो एक सेल्फ असेसमेंट बेसिस के ऊपर फाइल होती है, तो आपको कभी भी डॉक्यूमेंट्स कहीं पे अपलोड नहीं करने हैं, बस आपको केवल इन्फॉर्मेशन डालनी पड़ती है। तो अगर मान लीजिए आपकी कोई भी इनकम नहीं है, फिर भी आप जो है ढाई लाख के नीचे के income as a other income दिखा के अपनी नील की ITR यहाँ पे फाइल कर सकते हैं। इस बात करते हैं कि यहाँ पे आपको कितने टैक्स का पेमेंट करना पड़ेगा। तो ये देखिए, टोटली डिपेंड करता है आपकी सिचुएशन के ऊपर। हमारे इंडिया के अंदर ना स्लैब वाइज यहाँ पे टैक्स चलता है और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जहाँ पे कि फिक्स यहाँ पे टैक्स होता है, जैसे कि हमारा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो गया शेयर्स और म्यूचुअल फंड्स के ऊपर, जहाँ पे दस परसेंट का फिक्स यहाँ पे टैक्स चलता है। तो गाइस यहाँ पे अगर मान लीजिए अगर आप उस स्लैब के अंदर फॉल नहीं करते, मैं अगर आपको एग्जांपल देना चाहूँ तो गाइस इंडिया के अंदर क्या होता है, अगर आपकी जो टोटल इनकम है अगर वो लेस देन फाइव लाख रुपीज़ है, तो मान लीजिए अगर आप उसके ऊपर आपका जो टैक्स वगैरह बनता भी है तो गवर्नमेंट क्या करती है, बारह हज़ार पाँच सौ तक का आपको जो है रिबेट वगैरह प्रोवाइड करती है। तो मान लीजिए अगर आपकी इनकम पाँच लाख के नीचे आई तो उसके ऊपर कोई भी जो भी टैक्स वगैरह भी बन रहा है उसके ऊपर गवर्नमेंट जो है पूरी तरीके से यहाँ पे आपको रिबेट प्रोवाइड कर देती है और आपको अपनी जेब से गवर्नमेंट को यहाँ पे एक्चुअल के अंदर कुछ भी पे नहीं करना पड़ता। बात करते हैं कि आखिर बेनिफिट्स क्या है ITR के। तो देखिए, काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं। आपको जब क्रेडिट कार्ड अप्लाई करते हैं तब बैंक आपसे ITR मांगता है। आप कोई भी बैंक के लोन के लिए अप्लाई करते हैं, फिर चाहे आपका होम लोन हो गया, कार लोन हो गया, पर्सनल लोन, कोई भी लोन हो गया, उसके लिए आपको ITR की रिक्वायरमेंट होती है।
इसके अलावा कहीं पे भी आप as a proof of income इसको सबमिट कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपके कुछ ज़्यादा हैवी ट्रांजेक्शन है तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपके सारे ट्रांजेक्शन को ट्रैक कर रहा होता है क्योंकि आपके पास में पैन कार्ड होता है। तो गाइस आपको कभी भी यहाँ पे नोटिस भी मिल सकता है कि भाई आपने इतने सारे ट्रांजेक्शन कर दिए, आपने इतनी सारी इनकम कमाई है, लेकिन कभी भी आपने ITR यहाँ पे फाइल नहीं की, ना ही उसके ऊपर कोई भी टैक्स पे किया। तो उस केस में यहाँ पे आपको नोटिस मिलता है और काफ़ी ज़्यादा हैवी पेनल्टी वगैरह चार्ज होती है। और कई बार तो इसके जो है लीगल जो प्रोविजंस है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कॉम्प्लेक्स और यहाँ पे स्ट्रिक्ट। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पे लास्ट ड्यूट के डेट क्या वगैरह क्या होती है ITR को फाइल करने की। तो देखिए हर साल जो है ये थर्टी फर्स्ट जुलाई होती है। इसका मतलब क्या हो गया, अभी जैसे 2022 चल रहा है तो अभी फाइनेंशियल ईयर 21 और 22 की यहाँ पे रिटर्न फाइल हो रही है, थर्टी फर्स्ट जुलाई 2022 यहाँ पे लास्ट डेट होगी। उसके बाद में अगर आप फाइल करेंगे तो आपको पेनल्टी पे करनी पड़ेगी और 31 दिसंबर 2022 को तो आपकी जो विंडो होती है ITR की वो यहाँ पे क्लोज हो जाती है। इसका मतलब क्या हो गया, कई बार जैसे आपने लोगों से सुना होगा कि भाई बैंक मेरे से लोन के लिए दो साल की एक साथ ITR मांग रहा है, लेकिन गाइस होता क्या है उस टाइम पे आप दो साल की एक साथ जो ITR यहाँ पे फाइल नहीं कर पाएंगे क्योंकि जो ITR की विंडो हुई वो यहाँ पे एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में बंद हो जाती है। तो मेरी एडवाइस हमेशा यही रहती है, चाहे आपकी कितनी भी इनकम क्यों ना हो, हर साल आपको यहाँ पे ITR जरूर फाइल करनी चाहिए। अब गाइस बात करते हैं कि यहाँ पे आपको ITR के फॉर्म कैसे चूज आउट करने हैं। तो देखिए मेनली यहाँ पे चार फॉर्म्स होते हैं, ITR 1, 2, 3, 4। अगर मैं ITR 1 की बात करूं, अगर आपकी सिंपली सैलरी की इनकम है, अदर इनकम है, कोई भी एक हाउस प्रॉपर्टी से इनकम है, तो आप यहाँ पे ITR 1 फाइल कर सकते हैं। अगर आपकी एक बिजनेस या फिर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड है या फिर आप फ्रीलांसर वगैरह है, प्लस आपकी अदर इनकम भी है, प्लस सैलरी से भी इनकम आती है, तो उस केस में आप ITR 4 को चूज़ कर सकते हैं। लेकिन लेट सपोज अगर आपकी सैलरी की इनकम है, आपने म्यूचुअल फंड स्टॉक मार्केट में पैसा लगा रखा, वहाँ से आपका गेन वगैरह होता है, कैपिटल गेन है, तो उस केस में आपको यहाँ पे ITR 2 फाइल करनी पड़ेगी। इसके अलावा गाइस आपकी ये सारी चीज़ें, मतलब ITR 4, 1, 4 और 2 के अंदर हमने जो बात की वो सारी चीज़ें हैं, तो उस केस में यहाँ पे आपको ITR 3 फाइल करनी पड़ेगी। अब गाइस बात करते हैं कि यहाँ पे आपको ITR जो है यहाँ पे कैसे फाइल करनी है। तो देखिए इसके लिए यूट्यूब के ऊपर कई सारे वीडियोस यहाँ पे अवेलेबल है। मेरा एक और चैनल है टैक्स का, माई ऑनलाइन सी है, जहाँ पे रिसेंटली मैंने करंट ईयर की सारी ITR 1, 2, 3, 4 सबके मैंने वीडियोस डिटेल वीडियोस बना रखे हैं, तो जिनकी लिंक मैं आपको Playlist के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ पे जाकर भी आप स्टेप बाय स्टेप जो है सीख सकते हैं ITR कैसे फाइल होती है। तो देखिए ITR जो है जैसे मैंने बताया सेल्फ असेसमेंट के बेसिस पे फाइल होती है, तो यहाँ पे आपको कोई भी सीए वगैरह की रिक्वायरमेंट नहीं है। जब भी आपका कोई टैक्स ऑडिट का केस एप्लीकेबल होगा तभी आपको सीए चाहिए होगा, वरना आप यहाँ पे खुद भी फाइल कर सकते हैं। इसके अलावा इस यहाँ पे आप कोई भी टैक्स कंसल्टेंट या सीए को भी यहाँ पे हायर कर सकते हैं अगर आपको बिल्कुल भी यहाँ पे जो है अपनी इनकम की या फिर ITR वगैरह की चीज़ों की नॉलेज नहीं है। अब आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि ITR होती क्या है, कैसे इसको प्रिपेयर किया जाता है, कैसे इसको फाइल किया जाता है। So guys hope you like this video. और गाइस अगर आप मेरी कंपनी के थ्रू यहाँ पे कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं, लिंक जो है मैं आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। Thank you guys, thank you.